बहादुरगढ़ विधानसभा से बीजेपी के उम्मीदवार दिनेश कौशिक हैं, जिनका चुनाव प्रचार बहुत जोरों से चल रहा है। दिनेश कौशिक की नुक्कड़ सभाओं में भी भारी भीड़ देखी गई। सेक्टर छह में एक जनसभा को संबोधित किया, जहां पर पहुंचने पर स्थानीय लोगों ने उनका जोरदार स्वागत किया। पूर्व विधायक नरेश कौशिक का भी स्वागत किया गया। बीजेपी उम्मीदवार दिनेश कौशिक का कहना यह था कि ये धार्मिक और सामाजिक आदमी के तौर पर अपनी पहचान बना चुके हैं। उन्होंने कहा कि वो लोगों के सुख दुख में हमेशा साथ खड़े रहे हैं। बीजेपी सरकार ने दस साल में बहादुरगढ़ में जमकर काम किए और जो काम रुके हुए थे वो चुनाव के तुरंत बाद फिर से शुरू करवा दिए जाएंगे। और साथ ही ये भी कहा कि लोगों के सहयोग से हरियाणा में तीसरी बार सरकार बनने जा रही है। सरकार बनने के बाद बीजेपी अपने संकल्प पत्र के अनुसार कार्य करवाएगी, जिसके बाद प्रदेश में करीब पांच लाख युवाओं को रोजगार मिल पाएगा। वहीं बहादुरगढ़ विधानसभा क्षेत्र का विकास भी पूरी प्लानिंग के साथ करवाया जाएगा, ये बात कही गई। आइए सुनवाते हैं उनका बयान विस्तार से।
देखिए, भाजपा सरकार आने से अभी हमारा जो घोषणा पत्र आया है उसमें हरियाणा के लिए दस I am T और हमारी सरकार ने जो घोषणा पत्र में की है, दस I am T आगे तो ये मान लो पांच लाख बच्चे रोजगार मिलेगा उनको। पांच लाख बच्चे थोड़े नहीं होते हैं। अभी एक I am T आने से इतना फर्क पड़ा है, दस I am T से पांच लाख बच्चे बेरोजगार बच्चा ही नहीं रहेगा कोई भी। तो जो है जो भी अपना काम पेंडिंग है हल्के का सारे काम करेंगे। और भी कई घोषणाएं हैं घोषणा पत्र में, जैसे गरीब अपने जो पांच सौ रुपये का सिलेंडर किया है, हमारी बेटियों के लिए स्कूटी का वो किया है, इक्कीस सौ रुपये महिलाओं की पेंशन की है। तो जो घोषणा पत्र में काफी बातें आई है और ये हर एक आदमी को अपना घोषणा पत्र पर
आपने दो हजार रुपए का जिक्र किया है कि दो दो हजार रुपए बिक रही है, क्या है वो?
ये दो हजार का जिक्र है तो भाई जी जो है वोट खरीद रहे लोग बाग। और भाई मैं तो एक धार्मिक आदमी हूँ, मैंने बता दी भाई, कई मेरे घर भी आए थे कि भाई आप वोट भाई, मैं कहा भाई मैं तो धार्मिक आदमी हूँ, मेरे पास कोई पैसा नहीं है, मैं धार्मिक आदमी हूँ, मैं धर्म से काम करूंगा, समाज में रहता हूँ। तो भाई वोट खरीदा खरीदी का भी चल रहा है, हमने किसी से कोई मतलब नहीं है, जिन्हें खरीदना हो खरीद लेंगे, अपनी किस्मत तो जो होगा, हम धार्मिक आदमी है वो।